हिडन बर्ग रिपोर्ट पर 36 गड़ के उप मुखिमलती अरुन साव ने कहा कि कॉंग्रिस और विपक्षित दर लगातार कोशिश करते हैं कि दुनिया के सामने भारत के मानसम्मान और प्रतिष्ठा को शती पहुँचे लोग सभा चुनाओ के दवरान भी उन्होंने इवीम क कि निस्पक्षिता को लेकर चुनाओं में निस्पक्षिता को लेकर और चुनाओं आयोग की भूमी का को लेकर प्रश्ण खड़ा किया था ये लोग के वल दुनिया में भारत के मानसम्मान और प्रतिष्ठा को धूमिल करने का लगातार प्यास करते रहे हैं उस तरह ये ल अवेजनवर्ग रिपोर्ट भी कहीं नए कहीं इसी शद्यांतर का हिस्सा है जब भी लोगसभा का सद्र होता है इस-तन विपक्षि दल इस तरह की काम लगतार करते हैं कि अधिश्व लगतार इस बात की कोसीर्थ करते हैं कि कि डुनिया के सामने भारत की बांसंबान और प्रतिस्था को छती पहुंचाए लोगसभा चुनाओ के समय भी इन्होंने EVM को लेकर चुडाओ में निस्पक्षता को लेकर चुनाओ आयोग की भुमिका को लेकर जो प्रस्न खड़ा किया केवल और केवल दोनिया में भारत के मांसंबान और प्रतिष्टा को धोमिल करने का यह प्रयास लगातार करते हैं और यह भी कही न कहीं किसी सड्यंत्र का हिस्सा है कि जब भी लोग सबासütfen होता है इस तरह के विसया आते हैं तो कहीं न कहीं यह विपक्ची दल इस प्रकारिक काम लगातार है